नमस्कार साथियो साथियो चैनल पर आपका स्वागत है सीवेसी की तरफ से नया सर्कुलर जारी कर दिया गया है और बच्चों के मन में दुविदा पे दुविदा आ गई है कि जो पढ़ाई का एक स्पैन बीच में जो रुकावट हो गई थी अब उसको उनको दोबारा से त्यार करना पड़ेगा बहुत सारे बच्चों के मेसेजिज आ रहे हैं कि हमारा तो पेपर होई चुका है वो सीवेसी ने हमी पास कर दिया है तो फिर ये प्रोजेक्ट पैक्टिकल क्यों तो इस संबंदी पूरी जानकारी मैं आपको बताऊंगा कि किस परकार से आप इन दिनों में भी आप पूरे के पूरे 100% मार्क्ष ले सकते हैं अपने इन प्रोजेक्ट और पैक्टिकल में बच्चों ये ध्यान से समझने की बात है कि ये जो मार्क्ष हैं चाहे आप एक्जाम बाद में दें या ना दें वो आपके मार्क्ष कभी भी चेंज नहीं होंगे यहाँ पर 20 में से 20 आगए या 20 में से 10 आगए तो वो मार्क्ष आपके वही जुडेंगे अब आपके हाथ में बिल्कुल भी नहीं है दूसरे मार्क्स को लेना लेकिन ये जो प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट के मार्क्स हैं इनको आप ले सकते हैं तो मैं कुछ तरीके बताऊंगा कि किस तरह से आप 100% मार्क्स ले सकते हैं और किस तरह से आप तेयारी करें, ताकि आपके जो marks हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा आएं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा brief, मैं आपको इस circular के बारे में बता दूँआ, तो CVSC की website से ये circular हम download कर लेते हैं, और देखते हैं कि क्या-क्या इसकी main बाते हैं, तो ये 6621 का ये circular है, और यहाँ पर extension दिया है, practical project और internal assessment के लिए, ताकि जो pandemic की वज़े से, जिन subjects के ये marks नहीं upload हुए थे, वो marks यहाँ पर 2862021 तक upload किये जासके, पूरा का पूरा online mode होगा, external, internal और आप तीनों मिलकर के यहाँ पर ये वयवा देंगे, और पूरी presentation करेंगे, आप समझ लीजे, आपका पूरा जो आपने research वर किया है, जो आपने project त्यार किया है, वो सारा का सारा यहाँ पर check किया जाएगा, देखा जाएगा, हो सकता है, ज उसकी PDF की भी demand करें, कि आप उसकी PDF send करें, अगरवाइस आपका photo तो जरूर वहाँ पर save कि आप जाएगा, external आप और internal तीनों का जो online test लिया जाएगा, वहाँ पर आपका photo लिया जाएगा, तो अब हम आते हैं कि कैसे आप त्यारी करें, सबसे पहले आपसे request है कि 70% बच्च यहाँ पर आते हैं और पूरा channel देखते हैं लेकिन subscribe नहीं करते तो आपसे request है, channel को अभी subscribe कर लें और bell icon को press करके लगाता notification पर बने रहें, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो आपका वायवा होता है, उसके साथ साथ आपके जो marks और भी होते हैं, यहाँ total अगर हम 20 marks क केवल वायवा ही नहीं है, यहाँ पर आपके relevance of the topic, 3 number, knowledge, content, research, 6 marks और presentation technique, 3 और वायवा आठ, यह अलग-अलग subjects में अलग-अलग हो सकते हैं, मैंने economic subject का आपको बताया है, तो केवल वायवा के marks नहीं जुड़ेंगे, आपके सभी अलग-अलग criteria के भी जुड़ेंगे, इसलिए जो आपने project किया है, जो research work किया है, सबसे पहले उसको clear करें, और उसको बिल्कुल अच्छी तरह से उसको साफ सफाई से आपने उसको डून लिंकालना है, उसमें जो तुरिटियां उसको complete कर लें, तो उसमें सबसे पहला आपका title page होगा, साफ सुतर आपका संस्तान का नाम है, आपका सीर्षक है, आपका नाम, क्या कारण है, ये आपको पता होना चाहिए, ये आपके वायवाय में भी बहुत important है, आपका जो सीर्षक है, उसका meaning आपको पता होना चाहिए, क्यों आपने ये त्यार किया, क्या reason थे, क्या उदेश्या है, कहां से आपने help ली, क्या topics आपने और select किये, कौन सी books है, कहां से आपने website से information ली, ये आपका सारा पता होना चाहिए, क्योंकि जो examiner है, वो आपको बातों में से ही बाते निकालेंगे, और जो आ जो आज इसमें आप comfort रहें, वो उसमें आप कोसिस करें, कि जिस language में आपने project बनाया है, उसी में बात करने की कोसिस करें, लेकिन आप English में बनाया है, तो हिंदी में भी कुछ points रख सकते हैं, अब हमें प्रमान एक certificate देना पड़ेगा, जो कि संस्तानवा विबाग गया मु तो fourth है, वो हमारा table of content, यहाँ पर आपने सीर्षक उप सीर्षक और उसकी pages और details आपने यहाँ पर लिखने हैं, ताकि जो examiner उसको आराम से देख पाई, देखिए यहाँ पर online में हो सकता है, यह चीज़े आपकी कम हो, इसकी importance कम हो, लेकिन आप तयार करके जरूर रख ले, पता नहीं examiner क्या आपसे पूछ ले, फिर आपके आएंगे main work जो आपने किया है, वहाँ पर उसका सीर्षक आपके जो है, वो क्यों आपने सीर्षक चुना, और उसके क्या विचार थे, यह first करना है, फिर आपने इसके aims, objective आपने, research work के objectives क्या है, यह आपने लिखने, अगर आपके objectives first होंगे, तो आपके अंदर एक अलगी confidence आएगा, फिर आपने पूरा का पूरा परीचे देना है, विविन परिभाशा है, आपने note करनी है, और कहां कहां से आपने सूचना है, इकटी की, परदर्शित की, आपने उसमें जल्दबाजी नहीं करना है, और उसको sequence में आपने note करना है, sequence में बनाई रखे, क्या-क्या गटना ही थी, पहले बाद में, उसके बाद में, जैसे क्रिशी का विकास है, जैसे पहले क्या हुआ था, आरित क्रान थी, उसके बाद में, उससे पहले क्या था, बिटी स्काल का, तो आपने chronological order में उसको रखना है, और उसक योजना का क्या परिणाम, क्या outcomes निकले, और किस तरह से आपका ये daily routine में ये फायदे बंद होगा, तो ये जो topics हैं, इसको आपने current जो हमारी pandemic है, COVID की, उससे भी relate करेंगे, तो आपका पूरा का पूरा marks आपके आएंगे, और आपके जो examiner वो संतुष्ट होगा, आपने जो जो होते हैं, वो आपने note करने हैं, तो ये आपका पूरा का पूरा हो जाएगा, इसमें आपका content भी आगया, research work आगया, relevance of topic हो गया, presentation techniques हो गया, तो total 12 marks का ये हो जाएगा, अब हमारा वायवा है, तो वायवा की तयारी क्या करें, आपको वायवा की तयारी करनी है, आप अप प्रेयो करके questions कर सकते हैं, अपने आप से अपने भाई बैन से पूछ सकते हैं, एक जो technique थी वो मेरे लिए बहुत मुझे अच्छी लगी कि आप अपने जो साथी हैं, जिनको same process करें, जिनको same project मिला हुआ है, वो और आप मिलकर के online आएं और एक दूसरे से questions पूछें, best technique है यह आपका confidence भी boost होगा, आपके questions भी clear होगे, और बहुत सारी चीज़े आप सीखोगे, तो objective questions की list बना लें, और उसके बाद में यहाँ पर आप तयारी करें, इस तरह से एक दूसरे की, आपने जो answer लिखना है, वो आपने जो बोलना है, वो सरलोस पस्ट होना चाहिए, अग नहीं आता है, तो आप clear उनको शालीनता से मना कर दें कि हमें यह questions नहीं आता, बात को गुमाने फराने की जरूरत नहीं है, एक्जामिनर भी जानते हैं कि आप किस दोर से गुजरे हैं, तो वो भी आपकी सोचेंगे और अच्छे marks देने की कोशिस करेंगे, लेकिन बत्तमी जी या किसी भी तरह से उनके सामने इस तरह की बात ना करें कि वो यह समझे कि इनको कुछ भी नहीं आता, आप objective questions त्यार कर लें और उनको अच्छी तरह से याद करें, बार-बार revise करें, अपने teachers से जरूर बात करें और यह जानना की कोशिस करें कि यह जो examiner है, वो आप से क्या चाता है, यह पहले दो-तिन दिन पहले की बात होने चाहिए, क्योंकि आपके जो teacher है, internal examiner है, वो coordinate करेंगे external examiner से, और वो बातों बातों में पूछ सकते हैं कि किस तरह के वो questions पूछेंगे, क्या वो बच्चों से आशा करते हैं, और वो बाते आपको बताएंगे, तो आपको preparation करने में यहाँ पर आसानी रहेगी, तो आप अपने teacher से बात करें, उनसे कहें कि आप वो आगे convey करें बात, और इस तरह की बाते से बातों में से और बाते आती हैं, तो अगर आप इस तरह से यह सारी चीज़े करेंगे, तो कोई भी नहीं रोक सकता, आपको 20 marks में स 20 marks लाने में, यानि कि 100% लाने में, तो आप यह सारे की सारी तयारी कीजिए, चैनल को भी subscribe कर लिजिए, आपके जो questions हैं वो आप comment box में करें, Instagram, Facebook से भी आप जुड़ें, और अगर कोई भी प्रेशानी आपको आती है, तो आप comment में जरूर हमसे share करें, कोशिस की जाएगी कि वो आपसे answer देने की, आपका ये जो project है, practical है, वो बहुत अच्छा जाए, ये मेरी कामनाई है, आप अपनी शुब कामनाई दूसरे बच्चों के लिए लिए लिखें, यहाँ पर comment में, ताकि वो भी आपके लिए शुब कामनाई लिखें, एक दूसरे की शुब कामनाई ही ही हमें कुछ boost करती हैं और आगे बढ़ने के लिए प्रेडित करती हैं, तो यहाँ पर इतना ही आपसे नई वीडियो में में मिलूंगा, और दूसरे जो आपके questions हैं, उनको soul करने की कोशिश करेंगे, चैनल को subscribe करने के लिए आपका बहुत अच्छा